Hello and welcome to your channel AsTheyLikeIt. Indian history की सीरीज़ में आज हम आपके लिए लेके आए हैं Non Cooperation Movement का थर्ड पार्ट। अगर आपने Non Cooperation Movement के पार्ट वन एंड पार्ट टू नहीं देखे हैं तो इट इज़ रिक्वेस्टेड कि आप उनको देख लें ताकि कंटिन्यूटी में ये टॉपिक आपको ठीक से समझ में आ पाए। तो आइए स्टार्ट करते हैं Non Cooperation Movement part three. Part two के एंड में हमने देखा था कि Non Cooperation Movement कैसे इंडिया में चारों तरफ फैल गया था। आइए अब जानते हैं गवर्नमेंट का क्या रिस्पॉन्स रहा। मई 21 में वायसराय रीडिंग और गांधी जी के बीच में बातचीत हुई जो विफल रही। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि ब्रिटिश गवर्नमेंट चाहती थी कि खिलाफत लीडर्स और गांधी जी के बीच में यूनिटी टूट जाए। टॉक्स फेल होने के बाद गवर्नमेंट और भी ज़्यादा हार्शली एक्ट करने लगी। कांग्रेस वॉलंटियर कॉर्प्स को इलीगल डिक्लेयर कर दिया गया, पब्लिक मीटिंग्स को प्रोहिबिट कर दिया गया, प्रेस को साइलेंस कर दिया गया और most of the leaders except Gandhi ji को अरेस्ट कर लिया गया। आइए अब जानते हैं क्या हुआ था Chauri Chaura Incident में। बाय द एंड ऑफ 1921 इस मूवमेंट को फर्दर लेवल पर ले जाना जरूरी हो गया था। ऐसे में गांधी जी ने डिसाइड किया कि वो जल्द ही सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को लॉन्च करेंगे। ऐसा हो पाता इससे पहले 2 फरवरी 1922 को चौरी चौरा में एक इंसिडेंट हो गया जिसने इस मूवमेंट की ट्रेजेक्ट्री को ही चेंज कर दिया। चौरी चौरा गोरखपुर में एक छोटा सा गांव है जहां पे कि लोग पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे थे। पुलिस ने प्रोटेस्टर्स को मारा और में से बहुतों को अरेस्ट भी कर लिया। रिस्पॉन्स में ये प्रोटेस्ट वायलेंट हो गई और उन्होंने पूरे पुलिस स्टेशन को ही आग लगा दी। इस वायलेंस में अराउंड 22 पुलिस ऑफिसर्स की डेथ हो गई और गांधी जी 5 दिन के फास्ट में चले गए और उन्होंने इस पूरे इंसिडेंट में अपने आप को जिम्मेदार माना। और फाइनली BARDOLi Resolution पास किया गया और कांग्रेस ने ऑफिशियली Non Cooperation Movement को बंद कर दिया। फरवरी 1922 में कांग्रेस वर्किंग कमेटी मिली बारदोली में और वहाँ पे रेजोल्यूशन लिया गया कि वो सभी activities related to Non Cooperation Movement halt कर देगी। BARDOLi Resolution में ये भी डिसाइड किया गया कि कांग्रेस अब फोकस करेगी ऑन कंस्ट्रक्टिव वर्क, पॉपुलराइज करेगी खादी को, establishing national schools and campaign करेगी Hindu Muslim unity and oppose करेगी अनटचेबिलिटी को। मार्च 1922 में गांधी जी को अरेस्ट करके 6 साल के लिए जेल भेज दिया गया। आइए अब जानते हैं Non Cooperation Movement को वापस लेने के गांधी जी के डिसीजन को किन लोगों ने क्रिटिसाइज़ किया। कई इंपॉर्टेंट लीडर्स जिसमें इंक्लूडेड थे मोतीलाल नेहरू, सी आर दास, जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, गांधी जी के इस डिसीजन से डिससेटिस्फाइड नजर आए। इन लीडर्स का मानना था कि एक स्मॉल विलेज में कुछ लोगों के इरेशनल बिहेवियर के कारण पूरी कंट्री को सफ़र नहीं करना चाहिए। बहुत से लीडर्स ने कहा Mahatma Gandhi has failed miserably as a leader and his days of glory are numbered.
आइए अब ब्रीफ में समझने की कोशिश करते हैं गांधी जी ने इस मूवमेंट को क्यों विड्रॉ किया था। सबसे पहला रीज़न ये था कि गांधी जी का मानना था कि लोग अभी तक पूरी तरह से नॉन वायलेंट मेथड को अंडरस्टैंड नहीं कर पाए हैं और चौरी चौरा टाइप के इंसिडेंट से लोग एक्साइटमेंट में आ सकते हैं और इस पूरे मूवमेंट को ही वायलेंट टर्न दे सकते हैं। और अगर मूवमेंट वायलेंट टर्न ले लेता तो ब्रिटिश गवर्नमेंट उसको आराम से क्रश कर सकती थी। किसी एक जगह के वायलेंट इंसिडेंट को British government as an excuse ले सकती थी for the state's action against the protesters in the other place. दूसरा इंपॉर्टेंट रीज़न ये था कि मूवमेंट फेड होने के साइंस भी दिखा रहा था, जो कि किसी भी बड़े मूवमेंट के साथ एक नेचुरल फिनोमेना है। कोई भी बड़ा मूवमेंट बहुत लंबे समय तक एक ही जैसी इंटेंसिटी नहीं रख सकता है। इसीलिए कई हिस्टोरियंस का मानना है कि गांधी जी इस मूवमेंट को विड्रॉ करके इसको रिप्रेशन से भी बचा रहे थे और साथ ही साथ लोगों को डिमोरलाइजेशन से भी बचा रहे थे by taking onus on himself. हालाँकि ये बात सच है कि इस मूवमेंट के विड्रॉल से कई एक्टिव पॉलिटिकल लीडर्स डिमोरलाइज हो गए, लेकिन गांधी जी का मानना था कि अगर गवर्नमेंट इसको क्रश कर देती है तब उसका ज़्यादा डिमोरलाइजिंग इम्पैक्ट होगा। ऐसा इसलिए था क्योंकि non cooperation movement first attempt था ऑल इंडिया मास स्ट्रगल का अगेंस्ट द ब्रिटिश, और अगर इसी मूवमेंट को रिप्रेस कर दिया जाता तो इसका डिमोरलाइजेशन इम्पैक्ट बहुत प्रोलॉन्ग होता। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट रीज़न जिसकी वजह से नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को विड्रॉ कर लिया गया, उसमें यह भी था कि खिलाफत का इशू धीरे धीरे फेड कर रहा था। तुर्की के लोगों ने सुल्तान के खिलाफ बगावत छेड़ दी थी under the leadership of Mustafa Kemal Pasha, and in fact तुर्की ने अपने आप को सेक्युलर स्टेट डिक्लेयर कर दिया था और इसी कारण से खिलाफत इशू इरेलेवेंट बन गया था। तुर्की में एक European style legal system establish किया गया, विमेंस को एक्सटेंसिव राइट्स ग्रांट किए गए, एजुकेशन नेशनलाइज की गई, मॉडर्न एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री को स्टैब्लिश किया गया और कैलिफेट को अबॉलिश कर दिया गया इन 1924। आइए अब ब्रीफ में देखते हैं नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की सिग्निफिकेंस। फर्स्ट सिग्निफिकेंस तो ये है कि कांग्रेस पार्टी इवॉल्व करी as a party of common man, क्योंकि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को वाइड स्प्रेड सपोर्ट मिला from peasantry, workers and intellectuals. Khadi और चरखा इंडियन नेशनलिज्म के रिप्रेजेंटेटिव बन गए। कांग्रेस लीडर्स इंक्लूडिंग गांधी जी को रियलाइज हुआ कि इंडिया की ट्रू पावर कंट्री साइड में है, ना कि सिटीज़ में। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट ने कांग्रेस को इस्टेब्लिश कर दिया as the only organisation capable of properly directing national efforts. In fact non cooperation movement ने गांधी जी को लीडर ऑफ द मासेस बना दिया। इसी के साथ नॉन कॉपरेशन मूवमेंट ने कम्युनल प्रॉब्लम्स को भी रिवील किया और ये फैक्ट भी क्लियर हुआ कि कम्युनल इश्यूज जो हैं एंटायरली स्टेट स्पॉन्सर्ड हैं। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की एक और सिग्निफिकेंस ये थी कि non cooperation movement urban Muslims को भी नेशनल कॉज के लिए अट्रैक्ट किया। नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की वजह से नेशनलिस्ट सेंटिमेंट कंट्री के एवरी नूक एंड कॉर्नर तक पहुँच गया।
आइए अब देखते हैं डिफरेंट क्लासेस का क्या रिस्पॉन्स था to the non cooperation movement. सबसे पहले देखते हैं मिडिल क्लास को। मिडिल क्लास ने Non Cooperation Movement को इनिशियली काफ़ी सपोर्ट किया, बट लेटर फेजेस में गांधी जी के प्रोग्राम्स को लेके मिडिल क्लास में रिजर्वेशंस भी थी। गांधी जी की call for resignation from government services, title surrender, middle classes ने बहुत सीरियसली नहीं फॉलो किए। Next is business class. Indian business community ने सपोर्ट किया था economic boycott of British goods, क्योंकि इससे उनकी अपनी इंडस्ट्रीज को बेनिफिट हो रहा था। Next were the peasants. Peasants का पार्टिसिपेशन Non Cooperation Movement में मैसिव रहा। Non Cooperation Movement के थ्रू पीजेंट्स ने रिवोल्ट किया against the landlords and zamindars. Next category is students. Students ने Non Cooperation Movement में एक्टिवली पार्टिसिपेट किया। कई हजारों स्टूडेंट्स ने गवर्नमेंट स्कूल्स और गवर्नमेंट एडेड कॉलेजेस छोड़ दिए और ज्वाइन किए न्यूली ओपन नेशनल इंस्टीट्यूशंस जैसे Kashi Vidyapeeth, Gujarat Vidyapeeth, Jamia Millia Islamia. Next category is women's. Women's ने Non Cooperation Movement में जमकर पार्टिसिपेट भी किया और उन्होंने अपनी पार्टिसिपेशन तिलक स्वराज फंड में भी की। In fact Non Cooperation Movement first ऐसा मूवमेंट था जिसमें विमेंस ने बढ़ चढ़कर पार्ट लिया। तो दोस्तों, ये थी हमारी coverage regarding Non Cooperation Movement. अगर आपको ये सीरीज़ पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। साथ ही इंस्टाग्राम और टेलीग्राम से जुड़ें, जहां की हम फ्री क्वेश्चन बैंक और फ्री pdf देते हैं। Thank you.